Hello friends, welcome again to my YouTube channel Movie Time. दोस्तों, मिथुन चक्रवर्ती और श्रीदेवी Bollywood के दो ऐसे लेजेंड और आइकॉनिक पेयर्स में से एक रहे हैं, जिनके साथ में ना होने का मलाल आज हम सभी ऑडियंस को और इन दोनों के सभी फैंस को हमेशा से रहा है और रहेगा। रियल लाइफ के साथ ही साथ रियल लाइफ में भी उनकी केमिस्ट्री और जोड़ी कमाल की थी। खासकर उनके फैंस ने जब से उनके अफेयर और शादी वाली बातें सुनी थी, तब से सभी लोग और भी ज्यादा इन दोनों को हर जगह एक साथ देखना पसंद करने लगे थे। वैसे हम सभी ने मिथुन और श्रीदेवी की साथ की फ़िल्में जाग उठा इंसान, गुरु, वक्त की आवाज़ और वतन के रखवाले देखी हुई है और इन दोनों को साथ में लेकर के बहुत सारी फ़िल्में बहुत सारे ही डायरेक्टर्स ने प्लानिंग करके रखी हुई थी, मगर इससे पहले कि ये लोग फ़िल्में अनाउंस करते, मिथुन और श्रीदेवी का BREAKUP हो गया। फिर उनके BREAKUP हो जाने के बाद वो सारी फ़िल्में अनाउंस ही नहीं हो पाईं। तो आज के इस video में मैं आपको ऐसी दो फ़िल्मों के बारे में बताने वाली हूँ जिसमें मिथुन और श्रीदेवी काम करने वाले थे और जो कि अनाउंसमेंट के बाद भी बन नहीं पाईं। इनमें से एक फिल्म थी rasta, जिसमें मिथुन चक्रवर्ती और श्रीदेवी जैसे आइकॉनिक पेयर्स के साथ में Bollywood के एक और लेजेंड कलाकार दिलीप कुमार भी मौजूद थे। इस फिल्म का अनाउंसमेंट के बापैया ने किया था। तो दोस्तों, ये बात है ईयर 1987 की, जबकि इस फिल्म का अनाउंसमेंट किया गया था और उस समय के बापैया मिथुन और श्रीदेवी की फिल्म वक्त की आवाज़ की शूटिंग कर रहे थे और इसी फिल्म के दौरान के बापैया ने अपनी अगली फिल्म rasta का अनाउंसमेंट किया था और उस समय तक मिथुन और श्रीदेवी का BREAKUP नहीं हुआ था, मगर फिर इन दोनों का रिलेशनशिप फिनिश हो जाने की वजह से मेकर्स का इस फिल्म को बनाने का सपना अधूरा ही रह गया और हम सभी को ये आइकॉनिक जोड़ी rasta फिल्म में कभी देखने को नहीं मिल पाई। और उसके बाद यह 1993 में महेश भट्ट ने एक फिल्म अनाउंस की थी जिसमें फिर से हम मिथुन और श्रीदेवी को सिल्वर स्क्रीन पर एक साथ देख सकते थे। महेश भट्ट की ये सीमा फिल्म मल्टी स्टारर फिल्म होने वाली थी जिसमें मिथुन और श्रीदेवी के साथ ही साथ संजय दत्त, अक्षय कुमार, पूजा भट्ट, अनुपम खेर और राहुल रॉय जैसे कलाकार भी मौजूद थे। इस फिल्म में मिथुन का एक स्पेशल अपीयरेंस होने वाला था। हालांकि अब ये कहना बहुत ही मुश्किल है कि मिथुन अपने इस स्पेशल अपीयरेंस में श्रीदेवी के साथ नजर आते या नहीं। तो गाइस, मिथुन और श्रीदेवी की ये दोनों ही फ़िल्में अगर देखा जाए तो उनके BREAKUP हो जाने के बाद रिलीज होनी थी, मगर उनकी अफेयर और उनकी अधूरी शादी की तरह ही ये फ़िल्में भी हमेशा अधूरी ही रह गई और कभी रिलीज ही नहीं हो पाई।
तो फ्रेंड्स, आप लोगों को क्या लगता है कि अगर मिथुन श्रीदेवी की ये दोनों फ़िल्में रास्ता और सीमा अगर अपने अपने टाइम पर बन करके रिलीज होती तो ये बॉक्स ऑफिस पर तहलका मचाती या नहीं? हो सके तो कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। Thank you very much.